Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. बेटा आज हम लोग देखने वाले हैं एक्सरसाइज 9.3 के सॉल्यूशन को। That means के जितने भी सारे क्वेश्चंस हैं ना, उन सभी क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन जो यहाँ पे कह रहा है कि carry out the multiplication of expressions in each of the following pairs. ठीक है, इस एक्सरसाइज को करने से पहले तुम इसके इंट्रोडक्शन को देखे हो कि नहीं? अगर नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके देख लें या फिर प्ले में भी आपको मिल जाएंगे। पहले जाके इसका इंट्रोडक्शन देखो एक्सरसाइज 9.3 का, उसके बाद तुम इसको देखोगे तो हर एक क्वेश्चन तुमसे बनेंगे। खैर कोई नहीं, अगर आपने देख लिया है तो इस पूरे के पूरे सेशन को जरूर देखना, क्योंकि आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे ना कि जिसमें हम कुछ अलग तरीके से कर रहे होंगे या सोच रहे होंगे और तुम कुछ अलग तरीके से सोच रहे होगे या कर रहे होगे, तो दोनों आदमी का बातें जब आपस में मैच करेंगे then जाके कहना कि यस यस सर, सारी चीज़ें समझ में आ रही है। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन हम यहाँ पर से उठाते हैं, पकड़ते हैं, खींचते हैं और उसके बाद उसको मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि यहाँ पे बोला है फाइनली मल्टीप्लाई करने के लिए। देखो एक पेयर ये है और दूसरा पेयर ये है, यानी कि मोनोमियल को बाइनोमियल से यहाँ पे मल्टीप्लाई करने के लिए बोला है। तो हम ऐसा कर लेते हैं ना कि ये जो फोर पी है बेटा, इस फोर पी को मल्टीप्लाई कर लेते हैं और इसको ब्रैकेट में रख लेते हैं क्यू प्लस आर से। इसका मतलब तो बस यही हुआ कि फोर पी को मल्टीप्लाई कर डालो। अब एग्जैक्टली यहाँ पे देखो फोर पी को पहले क्यू से करोगे तो फोर पी क्यू हो जाएगा, फोर पी क्यू होगा और फिर प्लस और प्लस प्लस रहेगा, और फोर पी और आर से करोगे तो फोर पी आर हो जाएगा। बस ये हो गया आपका आंसर। बोलो यहाँ तक कोई दिक्कत है भाई? कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। दो नंबर में कि ए बी को मेरे को मल्टीप्लाई करना है और किससे मल्टीप्लाई करना है, तो ए माइनस बी से करनी है। तो हम चलो यहाँ पे ए माइनस बी लिख डालते हैं। अब ए बी को ए से मल्टीप्लाई करोगे तो ए ए क्या हो जाएगा बेटा, ए स्क्वायर होगा और बी रह जाएगा, क्योंकि बी तो इसमें है ही नहीं इस वाले टर्म में। फिर यहाँ पे प्लस माइनस माइनस होंगे, फिर ए को आप ए रहने दोगे और बी और बी को मल्टीप्लाई करने के बाद बी स्क्वायर आ जाएगा। चलो सेकंड नंबर भी क्लियर हो गया। हम थर्ड नंबर की तरफ बढ़ते हैं और थर्ड नंबर का जो क्वेश्चन है वो एग्जैक्टली ए प्लस बी है, ये एक पेयर है और इसे हमें मल्टीप्लाई करनी है किससे, तो सेवन ए स्क्वायर बी से। तो हम यहाँ पे सेवन ए स्क्वायर बी लिख डालते हैं, कोई दिक्कत नहीं भाई, कर सकते हैं ऐसा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप देखो सेवन ए स्क्वायर बी को पहले ए से करोगे तो बेटा क्या हो जाएगा, तो सेवन ए स्क्वायर और ए है तो ए क्यूब ए क्यूब हो जाएगा ना, और बी आप लगा देना यहाँ पे, प्लस है और प्लस है तो प्लस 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 रहने देना। अब देखो बी को इस पूरे से मल्टीप्लाई करो तो कितने हो जाएंगे, seven A square B square हो जाएंगे, सेवन ए स्क्वायर और बी स्क्वायर होंगे। ठीक है, अब यहाँ पे फोर्थ नंबर जो है, फोर्थ नंबर पे देख लीजिए ए स्क्वायर माइनस नाइन को हमें मल्टीप्लाई करना है किससे, तो फोर ए से मल्टीप्लाई करना है। तो फोर ए को पहले ए स्क्वायर से करो तो फोर ए क्यूब हो जाएगा, दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। आगे देखो प्लस माइनस माइनस हो जाएंगे, फिर नौ को चार से करोगे तो थर्टी सिक्स आएगा और ए है तो थर्टी सिक्स ए हो जाएगा। फोर के बाद आप फाइव नंबर पे देख लो, P Q plus Q R, P Q plus में क्यू आर और प्लस में आर पी को मल्टीप्लाई करना है फालतू से चीज से। किससे मल्टीप्लाई करना है बेटा, जीरो से। तो फाइनल आंसर तो जीरो ही आएगा ना भाई। जीरो से किसी भी चीज को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो हमें आंसर जीरो ही देता है, ये बात आपको पहले से पता है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ूंगा, समझ में आ रही ना चीजें? हाँ भाई, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो ना और अपने फ्रेंड के साथ जितना हो सके शेयर कर दो और एक प्यारा सा अच्छा सा कमेंट भी कर दो ताकि मैं देखूं, दिल खुश हो जाए, बच्चों को समझ में आ रहा है। हैशटैग Rashid Anjum sir ज़रूर कमेंट किया करना अगर बातें आपको समझ में आती हैं तो। देखो भाई, इसको कंप्लीट करना है और किसको कंप्लीट करना है, तो टेबल को कंप्लीट करना है। जब आप ए को इस पूरे से मल्टीप्लाई करेंगे देन क्या होगा, ए को पहले बी से मल्टीप्लाई करोगे बेटा तो ए बी होगा। देखो फिर प्लस है ना और ये भी प्लस में है तो प्लस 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 होगा। ए को सी से मल्टीप्लाई करोगे तो ए सी होगा, यहाँ पे प्लस है तो फिर प्लस हो जाएगा, ठीक है। और फिर ए को डी से मल्टीप्लाई करोगे तो ए डी हो जाएगा। क्लियर है? तो A B plus A C plus A D हो गया, ये आपको इसका आंसर हो गया। बोलो समझ में आया क्या? बहुत बढ़िया। अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं कि इस फाइव एक्स वाई से इस तीनों टर्म में मल्टीप्लाई करने वाले हैं। तो फाइव एक्स वाई से एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव एक्स स्क्वायर वाई हो जाएगा, ठीक है। आ, हाँ, और फिर इस फाइव एक्स वाई को वाई से मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव एक्स वाई स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे प्लस में five X Y square, X Y square, ठीक है। अब यहाँ फाइव एक्स वाई को माइनस फाइव से करोगे तो प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पे पहले माइनस दे लोगे और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव दे लोगे और एक्स वाई है तो बेटा एक्स वाई लिख लोगे। बोलो दिक्कत हुआ क्या? Five x square by five x y square minus twenty five x y, बढ़िया है। अब यहाँ पे आपको पी को तीनों से मल्टीप्लाई कर डालना है, तो पी को पहले इससे करोगे तो सिक्स पी क्यूब हो जाएगा, होगा ना भाई सिक्स पी क्यूब, क्योंकि स्क्वायर है, यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है तो पहले माइनस दे लेना। उसके बाद देखो सेवन पी को पी से करोगे तो सेवन पी स्क्वायर हो जाएगा, बढ़िया है। फिर प्लस है और प्लस है, फाइव को पी से करोगे तो प्लस में फाइव पी हो जाएगा, तो ये हो गया आपका फाइव पी। क्लियर है? चलो अब four P square Q square को इससे मल्टीप्लाई करो तो जल्दी से पहले पी स्क्वायर से कर लो। <clears throat> तो क्या हो जाएगा फोर पी क्यूब, नहीं यहाँ पे स्क्वायर है और यहाँ भी स्क्वायर है तो फोर पी का पावर फोर हो जाएगा, ठीक है। और क्यू स्क्वायर लिख डालो, ठीक है, क्यू स्क्वायर इसलिए लिख डालो क्योंकि केवल इधर है क्यू स्क्वायर, यहाँ पे तो है नहीं। अब उसी चीज को इससे मल्टीप्लाई करो, माइनस है और इधर प्लस है तो यहाँ पे साइन माइनस का हो जाएगा। ये क्या हो जाएंगे four P square Q four, four P square Q four हो जाएगा। बोलो क्लियर हुआ? अच्छा, इस ए बी सी को ए बी सी से करो, A plus B plus C को ए बी सी से करो, ए बी सी को ए से करोगे तो क्या होगा ए स्क्वायर बी सी होगा, फिर प्लस में ए बी सी को बी से करोगे तो ए बी स्क्वायर सी होगा, ए बी स्क्वायर सी होगा, फिर प्लस में ए बी सी को सी से करोगे तो ए बी सी स्क्वायर होगा, ए बी सी स्क्वायर हो जाएगा। बस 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 हो गया सॉल्यूशन सारा का सारा। आपको बस इतना सा ही तो काम करना था, इसके अलावा जो है वो आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर जाते हैं। देखो भाई मेरे, इसको मल्टीप्लाई करना है, कांस्टेंट को कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर लो। यहाँ पे आप टू को फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर टू ज़ा एट होगा। आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो या two four two into four भी करके लिख सकते हो, ऐसे भी कर सकते हैं मेरे भाई, कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पे अलग अलग करके कांस्टेंट को कांस्टेंट से कर लिए। अब इसमें आपको क्या क्या बचा, जो जो बचा उसको लिख डालो। ए स्क्वायर इंटू ए का पावर ट्वेंटी टू और इंटू ए का पावर ट्वेंटी सिक्स। लो भैया हमने डिटेल से ही कर डाला। फोर टू ज़ा एट हो जाएगा और ए बेस सेम है और सब मल्टीप्लाई में है तो पावर ऐड हो जाएंगे, तो ऐड होके कितने बनेंगे तो बाईस और दो चौबीस और चौबीस छः तीस बीस पचास, ए टू दी पावर फिफ्टी आ जाएगा। बोलो समझ में आया क्या? क्लियर है? कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी, कोई दिक्कत तो नहीं? तो पता है कैसे भी करते हैं, और डिटेल में अगर करना है तो इसके पावर को तुम ऐड कर दो, two plus twenty two plus twenty six ऐसे करके आप ऐड कर दो। तो अब आप लिखो eight A to the power fifty. लो भैया ये पूरा का पूरा डिटेल में हो गया। हमें इसको सॉल्व करना है तो हम क्या करेंगे, टू बाई थ्री को मल्टीप्लाई कर लेंगे किससे, तो माइनस नाइन बाई टेन से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। और मल्टीप्लाई करने के बाद जो जो हमें बचे यानी एक्स वाई को मल्टीप्लाई कर डालेंगे किससे, तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर से। चलो भाई मेरे यहाँ देखो टू से फाइव टाइम्स में गया और थ्री से थ्री टाइम्स में चला गया, यानी कि ओवरऑल यहाँ पे जो आपको बचा वो माइनस थ्री बाई फाइव बचा, क्योंकि न्यूमरेटर में माइनस थ्री और नीचे में फाइव। अब देखो x है और एक्स स्क्वायर है तो एक्स क्यूब हो जाएगा, एक बार में लिख दो। Y है वाई स्क्वायर है तो ये एग्जैक्टली आपका वाई क्यूब हो जाएगा। बोलो इतना आंसर आएगा? आया था क्या तुम्हारा? भाई तुम बनाए थे तो इतना आया था, या फिर बनाए ही नहीं थे? नहीं बनाए थे क्या भाई? बनाना चाहिए था ना, बनाते अच्छा लगता। चलो खैर कोई नहीं, आप यहाँ पे आगे देखो।
यहाँ भी आप उसी तरीके से करेंगे, माइनस टेन बाई थ्री को मल्टीप्लाई कर लोगे किससे, सिक्स बाई फाइव से। चलो भाई मेरे यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई कर लिया, ठीक है। अब उसके बाद हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं कि P और Q cube को, ठीक है, मल्टीप्लाई करेंगे P क्यूब Q से, P क्यूब Q से, ठीक है भाई। तो अब आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे कटने वाला है फाइव टू ज़ा टेन और थ्री टू ज़ा सिक्स, यानी कि टू टू ज़ा फोर और माइनस में फोर आ जाएगा। अच्छा भाई P सिंगल है और ट्रिपल है, यानी कि P to the power four लिखेंगे। P Q cube है और यहाँ पे Q है तो Q to the power four हो जाएगा। चलो फोर्थ नंबर में यहाँ पे आप देख लो, आप सब जगह देखोगे कि बेस सेम है तो पावर क्या होंगे बेटा, ऐड हो जाएंगे, वन टू थ्री और फोर। आप सभी को ऐड कर दोगे तो एग्जाम्पल यहाँ पे सिंपल सी बात है, चार तीन सात दो नौ एक दस, एक्स का पावर कितने हो जाएंगे भाई मेरे, तो एक्स का पावर टेन हो जाएंगे। क्लियर है? अरे आसान था, बहुत ईजी था। चलो फोर नंबर देखो, फोर के ए में क्या कह रहा है कि सिंप्लीफाई करना है अपने को, इसको सिंप्लीफाई करना है एंड फाइंड द वैल्यू. यहाँ पे x बराबर थ्री पे भी वैल्यू निकालना है और x बराबर वन बाई टू पे भी निकालना है। तो पहले हम फटाफट से इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं ना, मल्टीप्लाई कर करके सिंप्लीफाई कर लेंगे, फिर उसके बाद वैल्यू रख देंगे। तो चलो सिंप्लीफाई करो, थ्री एक्स को बेटा फोर एक्स से करोगे तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा और x को x से करोगे तो x स्क्वायर होगा। क्लियर है? अच्छा, अब ये जो प्लस में थ्री है और यहाँ पे माइनस में फाइव है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो थ्री फाइव ज़ा कितना होगा भाई मेरे, फिफ्टीन होगा, और x है तो आप x रहने दोगे, आप प्लस में थ्री है तो थ्री कर लोगे। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे प्लस में थ्री है, यहाँ x है, यहाँ x स्क्वायर है, लाइक टर्म्स तो है नहीं। अब लाइक टर्म्स नहीं है तो आप उसको ऐड नहीं कर सकते हो, तो यहीं पे ये रह जाएगा। अब यहाँ पे पुट करना है x is equals to three, तो हम यहाँ पे लिख रहे हैं putting x is equals to three, putting x is equals to three. जब x को हम थ्री में यानी x बराबर थ्री इसमें पुट करेंगे देन क्या बनेगा, क्या बनेगा देखो तो यहाँ पे, यहाँ पे आप लिखोगे ट्वेल्व और बीच में कोई साइन नहीं है तो इंटू x के जगह पे क्या डालोगे थ्री, और x का स्क्वायर है यानी कि थ्री का स्क्वायर होगा, माइनस के जगह पे माइनस, फिफ्टीन के जगह पे फिफ्टीन, दोनों के बीच में कोई साइन नहीं है तो मल्टीप्लाई, x के जगह यहाँ पे थ्री रखेंगे, प्लस के जगह प्लस और थ्री के जगह थ्री। वाह भाई इतना तो कर लोगे ना यार, ये तो बड़ा आसान है, इतना कोई भी कर लेगा। अब उसके बाद सॉल्व करने की बारी आई तो बड़े आसानी से सॉल्व कर लोगे। ट्वेल्व और इंटू में थ्री स्क्वायर कितना होता है बेटा नाइन, और यहाँ पे देखो तो दोनों मल्टीप्लाई है तो पहले मल्टीप्लाई कर लेना, पहले ऐड वेड नहीं करना, पहले मल्टीप्लाई कर लेना। तो फिफ्टीन थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर्टी फाइव और यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे आप माइनस में फोर्टी फाइव लगा देना और प्लस में थ्री हो जाएगा। बढ़िया है, यानी ये ट्वेल्व नाइन ज़ा वन हंड्रेड एट और माइनस में फोर्टी फाइव और प्लस में थ्री, यानी आप पहले ये प्लस वाला प्लस वाला को ऐड कर लो तो वन हंड्रेड इलेवन हो जाएगा, में से फोर्टी फाइव को आप सब्ट्रैक्ट कर दो और जैसे ही तुम फोर्टी फाइव को यहाँ पे बेटा सब्ट्रैक्ट करोगे ना तो तुम्हें क्या मिलेगा पता है, आ, आ, क्या मिलेगा, शायद आप यहाँ पे से घटा लोगे, ग्यारह में से पाँच गया छः और दस में से चार गया, तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्स। यस सिक्सटी सिक्स आपका आंसर हो गया। ये पहला वाला आंसर आपका निकल गया भाई मेरे। अच्छा दूसरा वाला भी आंसर निकालना है क्या? हाँ तो रख लो ना x बराबर वन बाई टू, तो यहाँ पे आप लिखोगे putting x is equals to, यहाँ पे आप लिखोगे putting x is equals to one by two, आप वन बाई टू यहाँ पे पुट करोगे तो भाई मेरे यहाँ पे क्या है ना ट्वेल्व एक्स स्क्वायर है, तो अब आप यहाँ पे ट्वेल्व कर देना और दोनों के बीच में मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई कर दो, x के जगह क्या रखो वन बाई टू रखो तो यहाँ पे वन बाई टू रख दोगे और x का स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दोगे, माइनस फिफ्टीन एक्स है तो माइनस फिफ्टीन और इंटू में x के जगह पे क्या रखोगे तो वन बाई टू रखोगे। अच्छा प्लस में थ्री है तो प्लस थ्री कर लो। अब भाई अब सॉल्व करना है, सॉल्व करना तो बड़ा आसान होता है। यहाँ पे ट्वेल्व वन स्क्वायर वन होगा और टू स्क्वायर क्या होगा बेटा तो फोर होगा, और यहाँ पे देखो माइनस में फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन होगा और बाई में क्या हो जाएंगे टू हो जाएंगे और ये प्लस थ्री कर लेना। अच्छा देखो ये फोर से कैंसिल होने वाला है थ्री टाइम्स में, यानी आपको आ गया थ्री, अब माइनस में फिफ्टीन बाई टू अब प्लस में थ्री, तो बच्चों थ्री और थ्री को जोड़ने पे सिक्स आता है तो six minus fifteen by two कर लेंगे। बोलो इतना तो कर ही सकते हैं, six minus fifteen by two, हाँ सर बिल्कुल कर सकते हैं। अब यहाँ पे एलसीएम ले लो आप, एलसीएम लोगे तो क्या होगा टू होगा, तो टू देखो यहाँ पे टू है ना तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा और माइनस में यहाँ पे कुछ नहीं तो वन है, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन हो जाएगा। चलो भाई यहाँ पे ट्वेल्व माइनस फिफ्टीन करोगे तो माइनस थ्री बाई टू आपका आंसर आएगा, तो यही हो गया आपका आंसर। भाई मेरे यहाँ पे तो आपको आता होगा ना कि एलसीएम लेकर के कैसे सॉल्व करते हैं। चलो भाई ये फोर कितना आसान था, उसी तरीके से यहाँ पे फाइव है, इसको भी सिंप्लीफाई करना है और सिंप्लीफाई करने के बाद में क्या करना है कि वैल्यू निकालना है, a is equals to zero, a is equals to one, a is equals to minus one, यानी कि यहाँ पे तीन तीन हमें वैल्यूज निकालने पड़ेंगे। तो सबसे पहले अपने को सिंप्लीफाई करना है तो हम क्वेश्चन को लिख लेते हैं, लिख के आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ के फिर हम क्वेश्चन को कर लेंगे। चलो भाई सिंप्लीफाई करते हैं। भाई मेरे समझ में आ रहा है ना, पीछे की चीजें समझ तो रहे हो, तो जल्दी से सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दो ना यार, किस बात का इंतजार कर रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड के साथ जितना हो सके शेयर भी कर दो, एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना, ठीक है। आगे चलते हैं, देखते हैं इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, ए को ए स्क्वायर से करेंगे ए क्यूब होगा, प्लस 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 रहेगा, ए को ए से करेंगे ए स्क्वायर होगा, प्लस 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 रहेगा, ए को वन से करेंगे ए होगा, प्लस में फाइव हो जाएगा। देखो भाई सब अनलाइक टर्म है, कोई भी यहाँ पे जुड़ने वाला नहीं है। A cube, a square, a और फाइव सब अलग अलग टर्म्स हैं। तो अब हम यहाँ पे क्वेश्चन वन को सॉल्व करेंगे और यहाँ पे पुट कितना करेंगे भाई, तो यहाँ पे putting a is equals to zero, a के जगह पे जीरो रखेंगे तो यहाँ पे जीरो क्यूब हो जाएगा, होगा कि नहीं? प्लस के जगह प्लस लिखोगे, ये जीरो स्क्वायर हो जाएगा भाई, सही है। हाँ, यहाँ पे जीरो हो जाएंगे और यहाँ पे प्लस फाइव होंगे। आप मेरे बच्चे सॉल्व करोगे तो जीरो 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 फाइव, तो फाइनल आंसर कितना आएगा, फाइव आएगा। यानी कि आपने वन नंबर बड़े आसानी से सॉल्व कर लिया। अब सेकंड नंबर में हम लोग पुट करते हैं और कितना पुट करेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे कि putting x is equals to, sorry a is equals to one. जब हम a is equals to one करेंगे तो ये वन क्यूब हो जाएगा, कोई गल नहीं, वन क्यूब कर लेते हैं, प्लस में वन स्क्वायर हो जाएगा तो प्लस वन स्क्वायर होगा। जहां जहां ए है ना वहां वहां केवल मैं वन रख रहा हूं। अच्छा, ये प्लस में वन हो जाएगा क्योंकि प्लस ए है तो वन रखेंगे, अब प्लस में फाइव होगा। हाँ भाई, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। वन क्यूब वन होता है, वन स्क्वायर वन होता है, वन वन होता है, फाइव फाइव होता है। जब आप बड़े प्यार से इसको ऐड कर रहे होंगे तो यहाँ पे आपको एट दिख रहा होगा, यानी आपका आंसर कितना हो गया भाई, तो यहाँ पे आपके आंसर हो गए एट। बोलो समझ में आया क्या, क्लियर है? कोई प्रॉब्लम, परेशानी, दिक्कत नहीं? अरे नहीं ना। हाँ चलो, अब यहाँ पे थर्ड नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन भी बड़ा आसान है, माइनस वन रखना है सर, कोई बात नहीं है, माइनस वन रख लेंगे। यहाँ पे सर सबसे पहले लिख लेते हैं कि putting a is equals to minus one, minus one हम रखेंगे तो यहाँ माइनस वन का क्यूब होगा, माइनस वन का क्यूब कर लो भैया। यहाँ पे क्या होगा, प्लस में माइनस वन का स्क्वायर होगा, प्लस में माइनस वन का स्क्वायर कर डालो और प्लस में माइनस वन होंगे। यहाँ प्लस लिख करके ए के जगह पे माइनस वन लिखा और प्लस में फाइव लिखेंगे। क्लियर है, समझ में आ रहा है? बुद्धि खोल लो, अच्छे से समझो, सारी बातें तुमको समझ में आएंगी भाई। देखो माइनस वन का क्यूब करोगे ना, तो माइनस वन का क्यूब करने का मतलब ये हो गया कि माइनस वन आएगा। दैट मीन्स के माइनस वन को आप तीन बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो तीन बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो minus minus plus plus minus minus, वैसे भी आपको पता है अगर माइनस और टाइम्स आएगा तो वो आंसर में माइनस ही लेकर आएगा, तो हमने माइनस कर लिया, ठीक है। और ये प्लस में देखो माइनस वन स्क्वायर कर रहा हूँ ना, तो स्क्वायर करते हैं किसी भी निगेटिव का तो वो पॉजिटिव हो जाता है, तो प्लस वन हो जाएगा क्योंकि दो बार माइनस आएगा। अब प्लस माइनस तो माइनस वन हो जाएंगे, अब प्लस में फाइव होंगे। बच्चों plus one minus one cancel हो गया, फाइव में से एक को घटाओगे तो कितना आएगा, फोर आ जाएगा। बोलो यहाँ तक की बात क्लियर है क्या, समझ में आ गई बातें? चलो भाई ये हो गया आपका बी क्वेश्चन। अब यहाँ पे चलते हैं फाइव, ऐड करना है भाई, ये ऐड करना भी बहुत आसान है, ऐड कौन सी बड़ी बात है सर, हम इसको फटाफट से ऐड कर देंगे।
क्या प्रॉब्लम है? यहाँ पे देखो, आपको P into P minus Q है और आपको ऐड करना है उसमें किसको, तो Q into Q minus R को, और उसमें ऐड करना है किसे, तो R into R minus P को। देखो कितना फटाफट हो जाएगा। पहले मल्टीप्लाई कर लो, P को से P को P से मल्टीप्लाई करोगे, P square P P, अरे समझ रहे हो, P और P है, P square हो गया। हॉर्न क्यों बजा दिए सर यहाँ पे? हॉर्न बजाने की तो कोई नीड नहीं थी बेटा, हॉर्न बजा दिए कि जरा सतर्क हो जाओ, कैसे हम यहाँ पे घटाने वाले हैं, मल्टीप्लाई करने वाले हैं। देखो यहाँ पे प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, P को Q से करोगे तो क्या होगा, PQ हो जाएगा। अब प्लस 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 होगा, Q को Q से करोगे तो Q square हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस करोगे, Q को R से करोगे तो QR हो जाएगा। भाई आता है ना ये सब चीज, अरे छोटी बच्ची हो क्या, ये सब चीज भी नहीं आती क्या तुम्हें समझ में? इतना सारा लेक्चर मैंने तुम्हें समझा दिया, आता होगा समझ में, आप ध्यान से देखना केवल और केवल। यहाँ पे देखो प्लस में क्या करोगे, आर को आर से करोगे आर स्क्वायर हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस, आर को पी से करोगे आर पी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो पी स्क्वायर, और भी कहीं पे पी स्क्वायर है क्या? नहीं, नालायक कहीं पे नहीं है, अकेला है, तो चलो बस रहने दो। माइनस पी क्यू और माइनस पी क्यू है क्या? नहीं है सर, यहाँ पे तो अब कोई भी कुछ भी नहीं दिख रहा है, बस ऐसे ही है, छोड़ो हटाओ हटाओ, अब कोई भी लाइक टर्म नहीं है तो एडमिट करने की कोई नीड ही नहीं है। तो यहाँ पे हमारा आंसर इतना ही रह गया। एक बार फिर भी रिसर्च कर लेते हैं, नहीं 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 नहीं, चलो भाई ये हो गया आपका आंसर, बस बस बस, इससे ज्यादा नहीं भागना है आगे, ज्यादा कुछ नहीं करना है, टेंशन मत लो, ठीक है। जहां जहां पे कॉमा था वहां वहां पे हमने प्लस डाल रखा है, इसमें भी प्रॉब्लम है क्या तुम्हें? अरे नहीं होना चाहिए प्रॉब्लम तुमको। चलो देखो आगे क्वेश्चन कैसे होते हैं नहीं होते, यहाँ से तुम्हारी बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। हाँ यहाँ पे एक भाई साहब ये है और दूसरा भाई साहब ये है, और इन दोनों को पकड़ के जोड़ देना है। तो हम क्या करते हैं ना कि पहले लिख लेते हैं टू एक्स को z माइनस, यहाँ पे आप लिखेंगे z माइनस एक्स और माइनस में y को मल्टीप्लाई करना है, किससे करना है? तो यहाँ पे आप कहेंगे कि टू वाई और into z minus y minus x से मल्टीप्लाई करना है। सर बढ़िया है, कर लेते हैं। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करके जल्दी से ऐड वैड कर देना। टू एक्स को z से करोगे तो कहोगे टू एक्स जेड होगा सर, प्लस को माइनस से कहोगे माइनस, टू एक्स को x से करोगे तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस और माइनस माइनस, टू एक्स को y से करोगे तो टू एक्स वाई हो जाएगा। बोलो समझ में आया क्या? क्लियर है? आगे बढ़ूं? अरे भाई आसान तो है ये, पहले को हमने इससे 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 तीनों से मल्टीप्लाई किया, फिर वही काम करने वाले हैं यहाँ पे, इसी को तीनों से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो प्लस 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 लिखा जाएगा, और टू वाई को जेड से करोगे तो टू वाई जेड होगा, फिर प्लस माइनस माइनस लिखा जाएगा, टू वाई को वाई से करोगे तो टू वाई स्क्वायर होगा, फिर प्लस को माइनस से करोगे माइनस होगा, टू वाई को एक्स से करोगे तो टू वाई एक्स होगा। अगर कोई लाइक टर्म है तो आप उसको ऐड कर दें, वरना छोड़ दें, उसको डिस्टर्ब ना करें, परेशान ना करें, वरना गुस्सा हो जाएगा वो।
देखो भाई हमें गुस्सा तो किसी को दिलाना है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो two x z, x z और कहीं पे है क्या? X z, x z, x z मेरे को तो नहीं दिख रहा। एक्स स्क्वायर कहीं पे है क्या? मेरे को तो नहीं दिख रहा। एक्स वाई है क्या? हाँ एक्स वाई है, वाई एक्स है, बोथ आर सेम. अच्छा वाई जेड है क्या? मुझे तो नहीं दिख रहा। वाई स्क्वायर है क्या? मुझे तो नहीं दिख रहा। तो भाई क्या करेंगे, जो जो कॉमन लाइक टर्म है उसको ऐड कर देंगे, बाकी को उतार देंगे ऐसे ही। टू एक्स जेड लिख दो, माइनस में टू एक्स स्क्वायर लिख दो, प्लस में टू वाई जेड लिख लो और माइनस में टू वाई स्क्वायर लिख लो। और ये जो दोनों है ना, इस दोनों को आप क्या करो कि माइनस टू है और माइनस टू है, तो बेटा दोनों मिलकर माइनस फोर एक्स वाई बन जाएगा। बोलो समझ में आया क्या? अरे ये भी आसान थे, इतने आसान चीज नहीं समझोगे तो कैसे बात चलेगा, कैसे काम चलेगा। चल बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आप ऐसे भी कर सकते हो कि स्क्वायर वाले को एक साथ और बिना स्क्वायर वाले को एक साथ लिख सकते हो, पर मुझे नहीं लिखना। एडिशन में आगे पीछे कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें कोई परेशानी नहीं होने वाली है। यहाँ पे हम सी, सी क्वेश्चन में देखते हैं, सी में क्या कह रहा है। सी में कह रहा है भाई साहब इतना को इससे सब्ट्रैक्ट करना, घटाने वाली बात होगी तो इसको हम पहले लिखेंगे, इसको हम बाद में लिखेंगे। तो चलो जो पहले लिखने वाली बात है उसको पहले लिख लेते हैं। फोर एल और ten N minus three M plus में टू एल, इसमें से हमें घटाना है। भाई किसको घटाना है हमें, तो इस पूरे को घटाना है। तो आप इस पूरे को घटाने के लिए क्या करोगे, यहाँ पे लिख लोगे थ्री एल और एल माइनस में फोर एम प्लस में फाइव एन, ठीक है, इस तरीके से करके लिख लोगे। लेकिन ब्रैकेट में रखोगे, ब्रैकेट में रखना बहुत जरूरी है। अगर ब्रैकेट में नहीं रखोगे तो पता ही क्या होगा, ये गड़बड़ हो जाएंगे, क्योंकि एक थ्री एल को तो नहीं घटाना, पूरे ब्रैकेट वालों को, इस पूरे फैमिली को घटा डालना है एकदम से, जैसे मन करो वैसे इसको घटा डालो, लेकिन ब्रैकेट में रख लेना। देखो पहले आप मल्टीप्लाई कर लो इसको, चुपके से मल्टीप्लाई करो, जल्दी से कर ले भाई। <laughs> फोर एल को टेन एन से करोगे, टेन फोर दा फोर्टी होगा, और एल को एन से करोगे तो एल एन हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस होंगे। फोर को थ्री से करोगे ट्वेल्व होंगे, और एल को एम से करोगे एल एम हो जाएगा, और फिर प्लस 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 होंगे। फोर को टू से करोगे मल्टीप्लाई एट होगा, एल को एल से करोगे एल स्क्वायर होगा। सर करते करते बहुत लंबा मल्टीप्लीकेशन था। खैर कोई नहीं, माइनस साइन देंगे, ब्रैकेट के अंदर ही इन लोगों को चुपके चुपके मल्टीप्लाई करवा डालेंगे, बाद में सबको घटा देंगे यार इसमें से। चलो थ्री एल को एल से करोगे तो थ्री एल स्क्वायर हो जाएगा, और प्लस माइनस माइनस होंगे, चार तिहाई बारह, और एल को एम से करोगे एल एम होगा, चार तिया बारह बोल दिए, टेंशन तो नहीं हुआ ना। चलो ठीक है, अगर दिक्कत हो रहा है तो फोर थ्री जा ट्वेल्व बोल दे रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस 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 हो जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन होगा, और एल को एन से करोगे एल एन हो जाएगा, ठीक है भाई। अब यहाँ पे ब्रैकेट आप देखो, ये तो लाइक टर्म है नहीं, एल एम है, एल एन है, एल स्क्वायर है, तो हम इसको एज इट इज उतार लेंगे, ठीक है। आपको उतारने में तो कोई दिक्कत नहीं होगा, एकदम पोपट से पोपट बच्चा भी इसको उतार डालेगा। देखो ब्रैकेट के बाहर बच्चे माइनस है तो ब्रैकेट हटेंगे तो सब अपना अपना साइन पलट लेगा, काहे कि माइनस प्लस माइनस होता है, तो यहाँ देखो प्लस वाला माइनस बन गया थ्री एल स्क्वायर। अच्छा देखो माइनस माइनस प्लस होता है तो अब यहाँ माइनस वाला प्लस बन गया ट्वेल्व एल एम, तो भाई मेरे माइनस प्लस फिर माइनस कर दो ना फिफ्टीन एल एन। चलो भाई अब लाइक टर्म को ऐड कर दो, फोर्टी एल एन अब माइनस फिफ्टीन एल एन, तो चालीस में से पंद्रह गया तो कितना बचेगा भाई, पच्चीस बचेगा क्या, तो आप यहाँ पे लिख दो ट्वेंटी फाइव एल एन। बोलो ट्वेंटी फाइव एल एन समझ में आया क्या कि मैं यहाँ पे क्यों लिख रहा हूँ ट्वेंटी फाइव एल एन? चलो बढ़िया है। अब उसके बाद हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, माइनस ट्वेल्व एल एम अब plus twelve L M L M तो कैंसिल हो गया सर। अच्छा कोई नहीं, एट एल स्क्वायर में से थ्री एल स्क्वायर जाएगा तो कितना बचेगा, तो फाइव एल स्क्वायर बचेगा और यही आपका आंसर हो जाएगा। भाई मेरे कितने अच्छे से तुमने इसको सॉल्व कर लिया, thank you thank you thank you. इसी तरीके से मेहनत से पढ़ाई करते रहो, पहले अपने से सॉल्व करो फिर देखो कि सर कैसे कर रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद ये लास्ट क्वेश्चन है, अब इसके बाद कोई क्वेश्चन नहीं है, इसीलिए टेंशन ना लियो, अब ज्यादा बड़ी क्लास नहीं होने वाली। इसको देख लो, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, इसको कैसे सॉल्व करना है ना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसी क्वेश्चन में कंफ्यूज होते हैं, तो ये ना देखे मतलब कुछ ना देखे। देख भाई मेरे, पहले बाद वालों को लिख लेते हैं। तो क्या है, फोर सी को मल्टीप्लाई करना है minus A plus B plus C से, और उसके बाद क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। किसे सब्ट्रैक्ट करना है, तो थ्री ए और इंटू में A plus B plus C और माइनस में है टू बी और इंटू में है ए माइनस बी और प्लस में सी है बेटा। इसको करना है, जल्दी से हम कर रहे हैं बेटा, ठीक है, क्योंकि लग रहा है कि मेरे लैपटॉप की बैटरी बैटरी जा रही है, लाइट वाइट भी नहीं है, <laughs> तो जल्दी से हम तुमको सॉल्व कर रहे हैं, एकदम ध्यान से देखना, समझ में आ जाएंगी बातें। चलो भाई हम इसको क्या करते हैं ना, पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो फोर सी को plus minus minus four C A हो जाएगा, फिर plus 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 four B C होगा। आप दोनों को मल्टीप्लाई करो, प्लस प्लस क्या हो जाएगा, प्लस होगा, फोर सी ए स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप माइनस दे के ब्रैकेट रख लो, यहाँ माइनस दे करके ब्रैकेट रख लो। देखो पहले इससे मल्टीप्लाई करो तो आप कहोगे three A square plus three A B और प्लस में थ्री ए सी होगा, प्लस थ्री ए सी हो जाएगा, ठीक है। अब माइनस है बेटा तो यहाँ माइनस प्लस माइनस हो जाएगा two A B, two A B बढ़िया है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा टू बी ए स्क्वायर, ये भी बढ़िया है। उसके बाद माइनस प्लस माइनस होगा टू बी सी, तो आप यहाँ पे टू बी सी कर लोगे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करो, अगर सॉल्व लाइक टर्म है तो कर लो, वरना छोड़ दो। यहाँ पे तो कोई लाइक टर्म है नहीं, तो हम यहाँ पे four C A plus four B C अब प्लस में फोर सी ए स्क्वायर को एज इट इज उतार लेते हैं और माइनस देके three A square, A square है क्या, नहीं है, ए बी है क्या, A B A B A B A B, हाँ है, ये देखो ना थ्री ए बी और टू ए बी है, तो आप इसको उतार लो थ्री ए स्क्वायर को, थ्री ए बी में से टू ए बी गया तो क्या बचा मेरे बच्चों, सिंगल यानी वन ए बी बचा, ठीक है। ए सी भी है क्या, ए सी मेरे को तो नहीं दिख रहा है, तो नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे थ्री ए सी लिख लो। और उसके बाद में यहाँ पे क्या बच गया भाई मेरे, टू बी स्क्वायर बच गया, तो टू बी स्क्वायर लिख लो। और उसके बाद में यहाँ पे माइनस टू बी सी बचा तो माइनस टू बी सी लिख डालो। कोई दिक्कत, कोई परेशानी यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। आपने यहाँ देख लिया three A square plus three A B plus three A C और माइनस में टू बी सी, माइनस में टू बी सी और टू बी स्क्वायर आपने देख लिया, और exactly minus two A B और माइनस टू ए बी को हम लोगों ने सॉल्व कर लिया ना, थ्री ए बी में से टू ए बी गया तो हाँ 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 बस कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो भाई अब हम आगे बढ़ लेते हैं, इसको ब्रैकेट हटाएंगे तो यहाँ पे minus four C A plus four B C plus में फोर सी ए स्क्वायर, और देखो ब्रैकेट हटाओगे तो अंदर का सब साइन चेंज कर जाएगा, तो अब माइनस थ्री ए स्क्वायर, ये प्लस है तो माइनस ए बी, प्लस है तो minus three A C, plus है तो minus two B A square, minus है तो प्लस टू बी सी। अब जो लाइक टर्म्स है उसको ऐड कर दो बेटा। सी ए कहीं पे है क्या, सी ए देखो यहाँ पे, हाँ ये है sir C A, double double हमें सी ए मिल गया, तो माइनस थ्री और माइनस फोर तो माइनस सेवन सी ए कह डालेंगे। अच्छा बी सी कहीं पे है क्या, बी सी यहाँ भी है, तो प्लस टू है और प्लस फोर है, यानी प्लस सिक्स बी सी हो जाएगा। अच्छा सी ए स्क्वायर है क्या, नहीं है, तो सी ए स्क्वायर को भाई मेरे लिख दो, चुपचाप लिख डालो, plus four C A square. Minus three A square है क्या कहीं पे, कहीं पे नहीं है, तो आप इसको उसी तरीके से लिख डालो, minus three A square. Minus A B कहीं पे है क्या, नहीं है, तो माइनस ए बी लिख दो। और माइनस टू बी स्क्वायर है क्या, तो नहीं है, तो माइनस टू बी स्क्वायर हो गया, यानी आपका फाइनल रिजल्ट हो गया माइनस सी ए को ए सी भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, प्लस सिक्स बी सी हो गया, plus four C A square हो गया, minus three A square minus A B minus two B square, ये हो गया आपका फाइनल रिजल्ट आंसर। तो ओवरऑल मैंने इस पूरे के पूरे एक्सरसाइज को बेटा सॉल्व कर दिया। अब आपको क्या करना है कि बिल्कुल इस एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करनी है, और प्रैक्टिस करने के बाद में आप जो नोट्स बनाए हैं उस नोट्स को आप बार-बार रिवाइज करते रहेंगे, क्योंकि आपके लिए रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद वाले जो लेक्चर्स हैं उसको हम लेकर के आएंगे, टेंशन नहीं लेना, लेकिन देखना जरूर, मेहनत से पढ़ाई कर बेटा, आपको मेहनत करना पड़ेगा। अगर आप मेहनत नहीं करते हो ना तो एग्जैक्टली आपसे आगे वो बच्चे चले जाएंगे जो मेहनत कर रहे हैं, सिंपल सी बात है। तो एक अच्छे बच्चों को मेहनत करना ज़रूरी होता है। आप हमारे अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर दो मेरे भाई, उसमें कोई मेहनत नहीं लग रहा है, ठीक है। और अपने फ्रेंड के साथ जितना हो सके शेयर करो, अच्छी चीज़ें अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करना चाहिए। और हैशटैग Rashid Anjum sir ज़रूर कमेंट कर दो, और कोई और अच्छा सा प्यारा सा कमेंट भी कर देना। जाते जाते वीडियो को लाइक करना मत भूलना। मिलते हैं हम तुमसे Next lecture में। ओके बाय, गुड नाइट बच्चों।